नमस्कार, आप देख रहे हैं Kal Ka Bazaar. आपके साथ मैं हूं विपिन भट्ट, लेकर हाजिर हैं एक बार फिर आपका मनपसंद शो। और यहां पर हम देते हैं, आप जानते हैं, आपके निवेश, आपके इन्वेस्टमेंट, आपके पर्टिकुलर शेयर से जुड़े हुए सवालों के जवाब और साथ ही कराते हैं कल यानी आने वाले कल की तैयारी, मार्केट में आप कैसे ट्रेड करेंगे। और ये सारी बातें हम एक फोन नंबर के जरिए करते हैं, seven zero four five double two double zero double zero. जिन दर्शकों के पास नोट नहीं है, प्लीज अपने मोबाइल में सेव कर लीजिए। यहीं पर आप अपने सवाल हमें भेजते हैं व्हाट्सएप पे, बहुत ईजी है सवाल भेजना। इसके अलावा जो दर्शक हमें फेसबुक और एक्स पर डिजिटली देख रहे हैं, फॉलो कर रहे हैं, प्लीज आप अपने सवाल हमें कमेंट बॉक्स में जाकर भेजिए। इसी शो में आपके सवालों के जवाब दिए जाएंगे। राइट, तो ये तो हो गई बात हमसे कैसे कर सकते हैं संपर्क। अब आज के मेहमान से आपका कराते हैं परिचय। आज कार्यक्रम में शामिल हो रहे हैं एनएवी इन्वेस्टमेंट के डायरेक्टर आशीष बाहेती। आशीष जी, बहुत स्वागत है आपका। स्ट्रेटेजी बनाएंगे कल के लिए दर्शकों की और साथ में उनके सवालों के जवाब भी। राइट, तो आशीष जी से ढेर सारी बातें हम करेंगे, लेकिन उससे पहले हमेशा की तरह आज के बाजार पर एक नजर डाल लेते हैं। तो बाजार की तेरह दिनों की तेजी पर आज ब्रेक लग गया। हालांकि खराब ग्लोबल संकेतों के बावजूद बाजार एक रिकवरी मोड में दिखाई दिया। सेंसेक्स निफ्टी निचले स्तर से सुधर कर बंद हुए। सेंसेक्स 203 पॉइंट गिरकर बयासी हजार तीन सौ तिरपन पर और निफ्टी इक्यासी पॉइंट गिरकर पच्चीस हजार एक सौ निन्यानवे पर बंद हुआ। IT, PSC, metal शेयरों में आज दबाव था, वहीं फार्मा, रियल्टी, एफएमसीजी बढ़त पर बंद होने में कामयाब रहे। तो कुल मिला के बाजार की जो एक रैली थी पिछले दो हफ्तों की, उस पर आज ब्रेक लगा। इधर बड़े निवेशकों ने ऐसे दिन पर क्या किया, खरीदारी की है। एफआईआईज ने खरीदा, हालांकि कम माल खरीदा जितना रोज खरीदते हैं, लेकिन फिर भी हजार करोड़ के आसपास आप कह सकते हैं। डीआईआईज ने उसके मुकाबले काफी कम खरीदारी आज की है और ये करीब करीब सौ करोड़ के आसपास की ही है। और ऐसे में आज जो गिरावट का दिन रहा उस पर आप कह सकते हैं कि हमारे जो बड़े निवेशक हैं वो भी थोड़े ठंडे ही नजर आए। लेकिन कल क्या होगा, क्या अब ये जो गिरावट आई है ये बरकरार रहेगी या फिर एक बाउंस बैक देखने को मिलेगा या थोड़ा और कंसोलिडेशन आएगा, बाजार किस करवट बैठेगा, थोड़ा सा ये जानने की कोशिश करेंगे। आशीष जी, कल किस तरह के एक्सपेक्टेशंस है बाजार से?
जी देखिए, चौदह दिनों के एक क्लियर अप मूव के बाद आज एक थोड़ी सी प्रॉफिट टेकिंग देखने मिली मार्केट में, और जिस हिसाब से ग्लोबल मार्केट्स डाउन थे उस हिसाब से हम रिलेटिवली आउट परफॉर्म किए। तो हमें लग रहा है कि अभी भी जिनके पास लॉन्ग है बने रहे, फ्रेश लॉन्ग की सलाह नहीं है इन लेवल पे। हमें लगता है कि थोड़ा सा अगर नीचे आए तो वहाँ पे फ्रेश लॉन्ग बनाया जा सकता है, बट जिनके पास लॉन्ग है बने रहे, जो स्टॉप लॉस है उसे अब बस ऊपर की तरफ ले आए ट्रेल करके, और जो स्टॉप लॉस अब इन्हें मेंटेन करना है वो पच्चीस हज़ार zero fifty, twenty five zero five zero के करीब का एक एस एल मेंटेन करें। हमें लग रहा है कि इस सीरीज में वापस फ्रेश हाइज देखने मिल सकते हैं। वहीं मैं अगर बैंक निफ्टी की बात करूं विपिन जी, तो इसमें स्ट्रक्चर अभी भी इंटैक्ट है। जरूर आज थोड़ा सा गिरावट था, आधा परसेंट के करीब वीकनेस थी, बट ओवरऑल जिस हिसाब से एच डी एफ सी, कोटक में अब मोमेंटम बन रहा है और कुछ पी एस यूज में, मुझे लग रहा है बैंक निफ्टी में भी आउट परफॉर्मेंस देखने मिल सकता है यहाँ से। और ये इंडेक्स ऐसे भी अभी तक चला नहीं है, तो यहाँ पे थोड़ा सा एक्सपेक्टेशन है कि इसमें अब रिलेटिव परफॉर्मेंस बिल्टअप होगी, तो यहाँ पे भी लॉन्ग बने रहने की सलाह है। इसमें जो स्टॉप लॉस मेंटेन करना है वो इक्यावन हज़ार एक सौ, फिफ्टी वन थाउजेंड वन हंड्रेड के करीब का एक एस एल मेंटेन करें। हमें लगता है इसमें भी फिफ्टी टू थाउजेंड और फिफ्टी टू थाउजेंड के बियॉन्ड के लेवल्स देखने मिल सकते हैं।
ठीक है जी, तो निफ्टी और बैंक निफ्टी, निफ्टी में आशीष जी कह रहे हैं कि लॉन्ग में है तो बने रहिए, उसको चेंज मत कीजिए पोजीशन को, लेकिन नई पोजीशन बनाने का वक्त अभी नहीं है। और जो स्टॉप लॉस आपको मेंटेन रखना है वो है पच्चीस हजार, माफ कीजिए पच्चीस हजार पचास का, राइट। ये स्टॉप लॉस निफ्टी के लिए। अब बैंक निफ्टी जहां पर काफी दिनों से मामला ठंडा है, वहां पर एक बाउंस बैक उम्मीद कर रहे हैं, तो वहां पर आपको आगे बावन हजार तक के लेवल देखने को मिल सकते हैं। लॉन्ग रहिए इसमें भी, और स्टॉप लॉस होगा इक्यावन हजार एक सौ रुपए का। तो ये इक्यावन हजार एक सौ का स्टॉप लॉस यहाँ पर और निफ्टी बैंक निफ्टी के लिए हो गई कल के लिए आपकी स्ट्रेटेजी। अब इंडिविजुअल स्टॉक की बात, आशीष जी कहाँ नजर रहेगी वहां पर?
जी विपिन जी, पहली पहले जो स्टॉक रहेगा वो भारत फोर्ज का रहेगा। स्टॉक में आज अच्छा मूव देखने मिला और जिस हिसाब से सात आठ दिनों का जो रेंज था उसे ब्रेकआउट करता हुआ देखने मिला है, तो मुझे लग रहा है अब यहाँ से एक फ्रेश मूव इसमें देखने मिल सकता है। तो भारत फोर्ज में खरीदारी की सलाह रहेगी। जो स्टॉप लॉस इसमें मेंटेन करना है वो पंद्रह सौ अस्सी के करीब का एक एसएल मेंटेन करे। सोलह सौ चालीस और सोलह सौ साठ के टारगेट के लिए इसमें खरीदारी की जा सकती है। दूसरा जो स्टॉक हमें अच्छा लग रहा है वो फार्मा स्टॉक से लॉरस लैब। ओवरऑल फार्मा में सब में ही अच्छा मोमेंटम बना हुआ है, लॉरस भी अब कैचअप कर रहा है उस मोमेंटम को, तो हमें लग रहा है यहाँ पे एक बड़ा ब्रेकआउट यहाँ से देखने मिल सकता है लॉरस लैब में। इसमें जो स्टॉप लॉस मेंटेन करना है वो six four hundred and sixty seven, चार सौ सिक्सटी सेवन का एक एसएल मेंटेन करें। फोर एटी फाइव और फोर नाइन्टी के टारगेट के लिए लॉरस लैब में भी खरीदारी की सलाह है।
राइट, तो दो स्टॉक्स जहां पर आशीष जी खरीदारी की सलाह दे रहे हैं। लॉरस लैब आपके स्क्रीन पर है, यहां पर चार सौ पचासी के टारगेट के लिए आप बाय करेंगे 467 के स्टॉप लॉस के साथ। और दूसरा था भारत फोर्ज, वहां पर भी खरीदारी की सलाह दे रहे हैं। टारगेट्स आपके लिए होंगे 1640, 1660 तक के और स्टॉप लॉस लगाएंगे 1580 रुपए का। तो दो शेयर्स भारत फोर्ज और लॉरस लैब्स, कल आशीष जी इन पर नजर रखेंगे। आपके साथ भी उन्होंने टारगेट और स्टॉप लॉस शेयर कर दिए हैं, आप भी नजर रख सकते हैं। राइट, अब वक्त है कि हम सवाल जवाब के सिलसिले को शुरू करें और अपने पहले कॉलर को लेते हैं mister Mohit Kumar Mandal from West Bengal. Mohit ji स्वागत, और कैसे हैं आप और क्या शेयर्स हैं आपके पास?
गुड इवनिंग सर, मैं मोहित बात कर रहा हूँ। मेरे पास लैंडमार्क का शेयर है पाँच सौ तीन रुपये में एवरेज प्राइस।
हम्म ओके ठीक है जी, लॉस है थोड़ा। हाँ जी, सौ रुपए का लॉस है आपको एवरेज प्राइस पर भी। अब क्या करें लैंडमार्क में, तो बताएँगे हमें आशीष जी। आशीष जी आप क्या कर सकते हैं? सौ रुपए का लॉस है फिलहाल, कोई रिकवरी के चांसेस या एग्जिट करना होगा बेहतर?
जी जी, इसमें काफ़ी गिरावट देखने मिली। एक अच्छा आईपीओ आया था और उसके बाद रनअप इसमें अच्छा देखने मिला, 900 तक के भाव जाकर आया और वहां से प्रॉफिट टेकिंग अप देखने मिल रही है। स्टॉक में कोई भी पुल बैक आ रहा है तो उसमें सेलिंग प्रेशर इंटैक्ट है, बट बेस्ट पार्ट ये है कि इसने एक बेस बनाया है 570 का जो जोन है और वहां से एक वापस अप स्विंग देने का तैयारी कर रहा है ये। अभी तक ऐसा स्ट्रॉन्ग मोमेंटम नहीं बना है। इसका जो स्ट्रॉन्ग मोमेंटम है 620 के ऊपर ये सस्टेन करता है तो इसमें एक फ्रेश मोमेंटम बनेगा लॉन्ग साइड की तरफ के लिए। तो होल्ड करना पड़ेगा, इन्हें टाइम देना पड़ेगा। 620, 620 का अगर ब्रेकआउट आता है तो इसमें और यहाँ से 650 तक का भी मोमेंटम देखने मिल सकता है, लेकिन स्ट्रिक्टली एक 570 के करीब का एक स्टॉप लॉस जरूर मेंटेन करे इसमें और होल्ड करे इस पोजीशन को।
चलिए, तो लैंडमार्क में साफ सलाह कि यहाँ होल्ड करके रखिए इस पोजीशन पे, क्योंकि 620 का अगर स्तर टूटा, ब्रेकआउट आया तो फिर 650 तक ये जाएगा, लेकिन वहां पर आप 570 के स्टॉप लॉस लगा के जरूर रखिए लैंडमार्क के अंदर। ये सलाह आशीष जी की। Next Rupal Patel from Mumbai. Rupal ji स्वागत है आपका, क्या सवाल होगा?
Hello, good evening sir. मेरे पास I R F C के दो सौ शेयर है at the price of two zero six point seventy five.
Good evening ma'am. Okay, IRFC 200 share दो सौ छह रुपए पचहत्तर पैसे के भाव पे, लेकिन फिलहाल नुकसान एक ऐसे शेयर में जिसकी बात काफी हो जाती है, कई सवाल इस पर आ जाते हैं, तो आईआरएफसी में क्या कर सकते हैं आशीष जी?
जी, ऑलमोस्ट पिछले एक महीने से कंसोलिडेट कर रहा है और एक बहुत टाइट रेंज कंसोलिडेशन चल रहा है। इसमें ऊपर का जो जोन बन गया वो 185 और नीचे में 175, दस रुपए के कंसोलिडेशन जोन में पिछले एक महीने से ट्रेड कर रहा है। इसमें अगर 185 का ब्रेकआउट मिलता है तो शायद इनका 206 का जो भाव है वो भी इन्हें देखने मिल जाएगा। तो होल्ड करें इस पोजीशन को, लेकिन स्ट्रिक्टली एक 165 के करीब का एक स्टॉप लॉस जरूर मेंटेन करें, क्योंकि अगर वो नीचे टूटता है तो फिर इसमें शायद सेलिंग प्रेशर और देखने मिल सकता है, क्योंकि इतना टाइट रेंज कंसोलिडेशन जिसे हम टेक्निकल एनालिसिस में बॉलिंजर बैंड स्क्वीज भी बोलते हैं, उसके बाद जो मूव आता है वो बहुत वाइल्ड आएगा। तो दोनों साइड में मूव आने की संभावना है, लेकिन 165 का स्टॉप लॉस स्ट्रिक्टली मेंटेन करें इसमें।
राइट, तो ऐसी जगह पे फंस गया आईआरएफसी जहां पर एक वाइल्ड मूव आशीष जी ने वर्ड का इस्तेमाल किया है, क्योंकि रेंज दस रुपए की जिसमें लगातार एक महीने से फंसा हुआ है, मतलब जब ये रेंज टूटेगी, अब ये नीचे की तरफ टूटेगी कि ऊपर की तरफ टूटेगी, ये देखने वाली बात है। आ, उम्मीद करें कि ऊपर की तरफ टूटे, लेकिन इसीलिए कह रहे हैं कि स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस एक सौ पैंसठ रुपए का जरूर लगा ले, और अगर ये एक सौ पिचासी के ऊपर चला गया तो फिर ये आपके 206 के लेवल को दिखा देगा, लेकिन फिलहाल तो इसमें दोनों डायरेक्शन में कोई धमाका करने की आशंका कह लीजिए लग रही है। लेकिन फिलहाल आपके लिए जहां तक रूपल जी बात है, होल्ड कीजिए एक सौ पैंसठ रुपए के स्टॉप लॉस के साथ आईआरएफसी, क्योंकि काफी लोग इसको पूछते हैं। आगे बढ़ते हैं, दीपेश शांडल्य फ्रॉम उल्हासनगर महाराष्ट्र। दीपक भाई स्वागत है आपका। दीपेश जी माफ कीजिए, क्या खरीदा हुआ आपने?
Thank you so much sir. Tata steel खरीदा हुआ है एक सौ सात पे साढ़े तीन सौ शेयर्स।
ओके, टाटा स्टील 305, साढ़े तीन सौ या 305?
साढ़े तीन सौ, एक सौ सात के प्राइस में।
350, ओके, 107 रुपए पर, ठीक है जी, 107 के अच्छे बढ़िया प्रॉफिट पे हैं आप, 44 रुपए के। लेकिन क्या ये प्रॉफिट और बढ़ेगा? टाटा स्टील में क्या मूव्स दिख रहे हैं सर आगे?
जी विपिन जी देखिए, थोड़ा मेटल में तो प्रेशर है और कंटिन्यूसली टाटा स्टील का अगर मैं चार्ट देखूँ तो 180 से इसमें प्रॉफिट टेकिंग आते आते 150 का भाव वापस आ चुका है, लेकिन 200 डेमा पे एक सस्टेन कर रहा है और हमें लग रहा है कि जिस हिसाब से अभी ये प्लेस्ड है यहाँ से एक अच्छा मूव देखने मिल सकता है क्योंकि एक सपोर्ट जोन पर आ गया है। और वैसे भी अगर मैं बोलूँ, अगर रेट कट आता है या बाकी जो न्यूज़ फ्लोज आ रहे हैं वो स्टील और मेटल सेक्टर के लिए पॉजिटिव है, यहाँ से तो टाटा स्टील में बने रहने की सलाह है। 147 के एक स्टॉप लॉस मेंटेन करे, हमें लगता है इसमें जल्दी इन्हें 160 प्लस के भाव देखने मिल सकते हैं।
राइट, तो टाटा स्टील को होल्ड करने की सलाह। वॉल्यूम भी देखिए बहुत जोरदार है यहाँ पर, तो एक अच्छा मूव उम्मीद कर रहे हैं यहाँ पर आशीष जी। एक सौ सैंतालीस रुपए का स्टॉप लॉस लगा, लगा लीजिए और आगे 160 तक के लेवल्स आप यहाँ पर उम्मीद कर सकते हैं, यानी आपका फायदा और बढ़ता हुआ नजर आएगा। टाटा स्टील को संभाल के रखें थोड़ा। राइट, आगे बढ़ते हैं। गौतम खत्री साहब है अब हमारे साथ और कॉल आई है जोधपुर से, राजस्थान से। गौतम जी गुड इवनिंग, क्या सवाल है?
जी गुड इवनिंग। यूनियन बैंक परेशान कर रहा है मुझे। मैंने पाँच हज़ार शेयर लेके रखे हुए हैं, इतना अच्छा स्ट्रॉन्ग शेयर होते हुए भी समझ नहीं आ रहा कि इसका क्या करूं।
ओहो, तो क्या भाव पे लिया था सर आपने यूनियन बैंक?
वन थर्टी की एवरेज से है।
130 के एवरेज, 5000 शेयर। वैसे सरकारी बैंक्स में ये ओवरऑल बैंक निफ्टी में ही अभी मूव नहीं है, तो यहाँ पर भी और 130 का भाव लगे बहुत दूर नहीं है, आठ एक रुपए का आपको नुकसान है, लेकिन शेयर की संख्या बहुत ज्यादा है, तो यहाँ पर भी कुछ अगर ऐसा कमाल होता है कि ये ऊपर जाए तो फिर आपके लिए फायदे की बात है, लेकिन वो तो आशीष जी बताएंगे। आशीष जी, क्या कहता है यूनियन बैंक का चार्ट?
जी Vipin ji, overall chart structure देखिए अच्छा बना हुआ है अगर मैं मंथली और वीकली में बात करूं तो, लेकिन डेली में ज़रूर प्रेशर है और सारे बैंक्स में ही प्रेशर है और पीएसयूज में थोड़ा सा हम देख रहे हैं कि प्रॉफिट टेकिंग ज़्यादा देखने मिल रही है, स्पेसिफिकली जो छोटे पीएसयूज हैं उनमें। होल्ड करने की सलाह है क्योंकि इसने एक बेस बना लिया है 117 का जो जोन है वहां पर और अब वापस अटेम्प्ट कर रहा है ऊपर जाने का। अ, इसका जो 200 डेमा है वो 133-34 के रेंज में है, तो वहां जरूर आके वापस एक रेजिस्टेंस एरिया बनेगा, लेकिन अगर उसका ब्रेकआउट मिलता है तो शायद इसमें 145 तक का मूव देखने मिल सकता है। तो होल्ड करे इसे, 117 का स्टॉप लॉस रखे और 134-35 के पास जब आता है तो वापस से इस स्टॉक का रिव्यू ले लें।
राइट, तो एक सौ सत्रह रुपए के साथ होल्ड कीजिए और 134, 135 वो लेवल्स हैं, ब्रेकआउट होंगे तो फिर आगे जरूर 145 जाएगा, लेकिन एक बार अगर वो लेवल आ जाता है और आपने भी तो कितना 130 पे खरीदा हुआ है तो आपका भी लॉस पूरा निकल जाएगा। उस समय एक बार दोबारा रिव्यू कर लें या कोई कॉल लेना चाहें तो ले लें, अगर लॉस को जस्ट आपको है कि भाई छुट्टी पाऊं मैं, इससे गड़बड़ हो रही है, लेकिन आगे ब्रेकआउट के बाद 145 तक की उम्मीद है, लेकिन पूछ लीजिएगा, हम सवाल ले लेंगे दोबारा आपका। राइट, आगे बढ़ते हैं। योगेश मित्तल फ्रॉम लुधियाना पंजाब। योगेश जी बहुत स्वागत है आपका। अडानी विल्मर के शेयर्स हैं, लेकिन क्वांटिटी कितनी है, रेट क्या है, ये आप बताएं प्लीज।
हाँ जी नमस्कार सर।
नमस्कार, नमस्कार जी।
हाँ जी सर, चार सौ दस शेयर है मेरे पास ए डब्ल्यू एल के, पाँच सौ एट द रेट पाँच सौ डेढ़ दस रुपये।
अच्छा, अडानी विल्मर 410 शेयर और 510 की एवरेज प्राइस, एक सौ सैंतीस रुपए का लॉस पर शेयर पर अडानी विल्मर। सर आशीष जी, क्या कोई रेस्पाइट, क्या कोई राहत कहीं से?
जी विपिन जी, पूरे अडानी ग्रुप में दो तीन स्टॉक है जिन्होंने बहुत अंडर परफॉर्म किया है, उसमें से अडानी विल्मर एक है। और अगर आप पिछले दिसंबर से अभी तक का देखेंगे तो एक बहुत सीमित दायरे में काम कर रहा है। ऊपर में 400 का एक जोन बन गया जहाँ पे कंटिन्यूसली सप्लाई आ रही है, और नीचे में 330 का जोन बन गया जहाँ पे कंटिन्यूसली हम देख रहे हैं कि डिमांड देख रहे हैं चार्ट्स पे, तो वो उन्हीं रेंज में ट्रेड कर रहा है। बट बेस्ट पार्ट ये है कि अब इसने स्लोली एंड स्टेडीली अपना 200 डेमा के ऊपर सस्टेन करने का अटेम्प्ट कर रहा है और पिछले 15-20 ट्रेडिंग सेशन से 200 डेमा के ऊपर ही अच्छे से ट्रेड कर रहा है। तो मुझे लगता है कि इसमें अच्छा मूव यहाँ से देखने मिल सकता है। Risk reward point of view से भी फेवरेबल है। जो स्टॉप लॉस इन्हें मेंटेन करना वो 360 के करीब का एक एसएल मेंटेन करे, और अगर ये 400 के ऊपर निकलता है तो फिर शायद इनका इनको भाव वापस देखने मिल सकता है। तो 360 का स्टॉप लॉस लगाकर पोजीशन होल्ड करें।
चलिए 360 का स्टॉप लॉस लगेगा, पोजीशन को होल्ड करना है, 400 का इंतजार करना है, वो ब्रेक होता है तो फिर कुछ आगे चांसेस बनते हैं। आपकी खरीदारी 410 के आसपास की है तो थोड़ा रुकिए 400 तक और फिर एक राय ले लीजिएगा। फिलहाल 360 के स्टॉप लॉस के साथ होल्ड। धनंजय जी फ्रॉम पुणे, धनंजय जी स्वागत है, क्या सवाल होगा? हेलो धनंजय।
हेलो।
हाँ जी, आवाज आ रही है आपकी, प्लीज।
हाँ हाँ सर, मेरा फिफ्टी शेयर्स है ग्रासिम इंडस्ट्रीज़ का, फोर थर्टी थ्री का बाइंग, टू सेवन थ्री थ्री का बाइंग है।
हाँ ओके,
और टाटा पावर का है हंड्रेड शेयर्स है, फोर थर्टी थर्टी थ्री का बाइंग है।
ठीक है, ठीक है, बढ़िया। दोनों शेयर्स पे बात कर लेते हैं। ग्रासिम में आपको फायदा दिख रहा है चौबीस रुपए का और टाटा में आपको लॉस है बारह रुपए का। तो चलिए जहां पहले लॉस है पहले उसको थोड़ा समझा जाए। टाटा पावर के 100 शेयर 433 के भाव पर 10-12 रुपए का लॉस है, इनको क्या करेंगे आशीष जी?
जी विपिन जी, चार्ट स्ट्रक्चर देखिए टाटा पावर का अच्छा बना हुआ था, कल तक तो अच्छा मोमेंटम बन रहा था, लेकिन आज जिस हिसाब से इसमें गिरावट देखने मिली है, तीन ऑलमोस्ट तीन परसेंट का मूव था और शॉर्ट बिल्डअप देखने मिल रहा है चार्ट्स पे, तो मुझे लग रहा है शायद ये यहाँ से और गिर सकता है। तो एक स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस रखिए 417, अगर उस वो कल टूटता है तो इसमें से एग्जिट करने की सलाह है, क्योंकि अगर ये वो टूटता है तो फिर इसमें शायद 400 तक का भी जोन देखने मिल सकता है। क्योंकि जिस हिसाब से आज ओपन इंटरेस्ट की स्टडी की है मैंने, इसमें थोड़ा सा शॉर्ट्स बिल्टअप हुए हैं यहाँ पर। अगर वही मैं ग्रासिम की बात करूँ, इसका चार्ट स्ट्रक्चर बहुत अच्छा है, स्टॉक फ्रेश ब्रेकआउट देखने मिला है और हमें लग रहा है ये वेल प्लेस्ड है 2900 तक का मूव दिखाने के लिए, तो इसे होल्ड करें। इसमें भी जो स्टॉप लॉस इन्हें मेंटेन करना है वो एग्जैक्टली 2650, 2650 के करीब का कैसे मेंटेन करें।
चलिए, तो ग्रासिम में कोई दिक्कत नहीं है, 2650 का एक स्टॉप लॉस लगाइए और रखिए, ये आपको और प्रॉफिट देगा जब आप ऑलरेडी प्रॉफिट में है। लेकिन टाटा पावर में थोड़ी सी आशंकाएं गहरा रही हैं, वहां पर आपको 417 का स्टॉप लॉस लगा के होल्ड करना है, लेकिन अगर ये 417 टूटा तो फिर आपको एग्जिट करने की सलाह है, क्योंकि फिर ये नीचे 400 या उससे भी नीचे जा सकता है, क्योंकि शॉर्ट्स इसके अंदर बिल्टअप हो रहे हैं, ऐसा आशीष जी कह रहे हैं। टाटा पावर के लिए सलाह। और दूसरा ग्रासिम कोई दिक्कत नहीं, होल्ड करके रखिए, 2650 के साथ फायदा और बढ़ेगा। अगले कॉलर धीरज बंसल साहब फ्रॉम गुरुग्राम एनसीआर।
नमस्कार।
धीरज जी स्वागत है। एनटीपीसी लिया आपने, हजार शेयर भी हैं, लेकिन भाव मुझे नहीं पता।
थ्री एटी नाइन रुपीज़ का लिया है सर और शॉर्ट टर्म शॉर्ट टर्म का है।
ओके, एक साथ लिए थे या ये एवरेजिंग है?
हेलो।
हाँ जी, एवरेज किया है या एक ही बार में सब ले लिया?
नहीं नहीं एक ही बार एक ही बार में लिया है सर ये।
389, ओके। हाँ जी, और कुछ?
और मेरे को मतलब विद इन वन मंथ इसको सेल करना है मतलब ये वन मंथ का ही वो है आ, मेरा।
अच्छा, एक ही महीने के लिहाज से आपने लिया है, ठीक है। सोलह रुपए का प्रॉफिट अभी इस वक्त आपको दिख रहा है, लेकिन एक महीने में कितना ऊपर चढ़ेगा, क्या और होगा वो हमें आशीष जी बताएंगे। तो एक महीने का समय है सर, क्या यहाँ से और मुनाफा बढ़ेगा एनटीपीसी?
जी विपिन जी, अच्छा चार्ट स्ट्रक्चर बना हुआ है और अभी जो है वापस थोड़ा सा गिर के जो इसका सपोर्ट जोन है वहां पर आ चुका है। हमें लग रहा है यहाँ से एक अच्छा बाउंस देखने मिल सकता है। और इसका जो रिसेंट हाई है 420, अगर उसके ऊपर ब्रेकआउट देता है तो वापस ब्लू स्काई टेरिटरी बन जाएगी इसके लिए, और 440 तक का मूव जिसमें देखने मिल सकता है, जो कि शायद एक से सवा महीने के अंदर ही आ भी सकता है। तो होल्ड करें इस पोजीशन को। जो स्टॉप लॉस इन्हें मेंटेन करना है वो एग्जैक्टली इनका जो बाइंग प्राइस है उसके पास पे एसएल मेंटेन करें, जो कि सोलह रुपए यहाँ से नीचे है, थ्री हंड्रेड नाइन्टी के पास में एसएल रखें और पोजीशन में बने रहें।
राइट, तो अपने बाइंग प्राइस वैसे 389 है, 390 जहां चाहें वहां पे एक स्टॉप लॉस लगा ले। स्ट्रक्चर अच्छा है, आगे बाउंस बैक की उम्मीद है। 420 अगर वो ब्रेकआउट होता है तो उसके बाद 440 तक एक महीने में ही जो आपकी अवधि है जिसके लिए आपने सोचा है, तो ठीक ही लग रहा है धीरज भाई, सब कुछ ठीक है। बस ये स्टॉप लॉस याद रख लीजिए 390 का, इस पर होल्ड करके एक महीने के लिए छोड़ दीजिए। हम उम्मीद करेंगे कि 440 या उससे ऊपर के आपके प्राइसेस आए, आपको और प्रॉफिट होता हुआ दिखे, खुशी हमें मिलेगी। चलिए इसी के साथ यहाँ लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, लेकिन ब्रेक के बाद कुछ और सवाल खासतौर से सोशल मीडिया से, तो अपने सवाल ना भेजे हो तो प्लीज भेज दीजिए।
बाजार में आपका स्वागत है और लग रहा है आज बाजार थोड़ा सा तेजी के बाद एक कंसोलिडेशन में आया, गिरावट की तरफ गया, तो लोगों में भी थोड़ी सुस्ती आ गई। आज सोशल मीडिया पे थोड़े कम लोग हैं, तो प्लीज़ नंबर बढ़ाइए, देखिए, क्योंकि यहीं पे इंपॉर्टेंट हो जाता है देखना। एनीवेज आशीष जी हमारे साथ बने हुए हैं, सवालों की कमी नहीं है लेकिन सवाल बहुत सारे आए हैं, लाइव दर्शक थोड़े घटे और अब धीरे धीरे काउंट बढ़ रहा है। एनीवे आशीष जी, भुवन पांडे साहब मुझसे पूछ रहे हैं, अपोलो टायर्स हैं इनके पास 500, आ, और ये अच्छा ये पुट और कॉल के उसमें 500 का कॉल है 1370 पर, 500 शेयर्स हैं।
जी विपिन जी, एक मिनट मेरे को दीजिए, मैं सिर्फ इसका ऑप्शन चेन खोल लेता हूँ।
हम्म,
पाँच सौ की इनकी कॉल है तेरह सत्तर पे।
जी
जी, होल्ड करने की सलाह है क्योंकि ऑलरेडी ये प्रॉफिट में अठारह रुपए के करीब ये चल रहा है और जिस हिसाब से आज अपोलो टायर में एक फ्रेश ब्रेकआउट देखने मिला है, अब हमें लग रहा है इसमें और बड़ा मूव देखने मिल सकता है, पाँच सौ बीस तक ये जा सकता है। तो ये पाँच सौ की जो इनकी कॉल है उसमें यहाँ प्रॉफिट बुक कर सकते हैं और थोड़ा
ठीक है जी, तो यहाँ पर भुवन साहब आपके लिए, हाँ जी,
पर डेल्टा शिफ्ट कर सकते हैं, तो रिस्क रिवॉर्ड फेवरेबल हो जाएगा। पाँच सौ पंद्रह की जो कॉल है उस जी पाँच सौ दस पंद्रह के कॉल में शिफ्ट हो जाएगा।
अपोलो टायर्स में,
जी
ठीक है जी, अपोलो टायर्स में तो ये आपके लिए प्रॉफिट बुक करने की सलाह है यहाँ पर। आ, अंकित मालपानी साहब पूछ रहे हैं, सनफ्लैग आयरन 207 में 800 शेयर इन्होंने लिए हैं, क्या करें?
जी विपिन जी, यहाँ थोड़ा सा प्रेशर है, स्टॉक अभी 200 एमए के नीचे गया है और हमें लग रहा है कि शायद यहाँ से प्रेशर और बढ़ सकता है क्योंकि सात आठ दिन से कंटिन्यूसली इसमें सेलिंग देखने मिल रही है और कोई रिस्पाइट नहीं है, कोई भी पुल बैक नहीं देखने मिल रहा है। एक स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस रखे 205 का, अगर उसके नीचे जाता है तो इसमें से एग्जिट करने की सलाह है।
ठीक है, सनफ्लैग आयरन 205 के नीचे गया तो निकल जाइएगा, बाकी कोई खास मूवमेंट इसमें है नहीं। इस इन्हीं के पास आर पावर के 10,000 शेयर हैं, छत्तीस रुपए में ले लिए इन्होंने, आ, थोड़ा फंसा हुआ महसूस कर रहे हैं।
जी आई थिंक विपिन जी इसमें से कोई पुल बैक आता है तो एग्जिट करने की सलाह है। जिस हिसाब से चार्ट स्ट्रक्चर बना हुआ है, थोड़ा सा जो इन्वेस्टर फ्रेंडली स्टॉक नहीं है, तो कोई पुल बैक आता है तो एग्जिट करने की सलाह रहेगी इसमें से।
हम्म, चलिए, थोड़ा पुल बैक आए तो निकल जाइएगा। अजय ओझा साहब पूछ रहे हैं, कौन कौन है इनके पास तीस शेयर एक हजार तेईस रुपए में,
जी
चार मंथ का व्यू चाहिए इन्हें।
जी, चार्ट स्ट्रक्चर काफ़ी अच्छा बना हुआ है, एक सपोर्ट पे वापस आ गया है कॉनकॉर, जो रिसेंट गिरावट थी वहां से वापस 200 डेमा पे सपोर्ट ले रहा है, तो 950 का एक स्टॉप लॉस रखे, हमें लग रहा है इसमें वापस हज़ार और हज़ार पचास तक का जोन देखने मिल सकता है।
चलिए, कॉनकॉर में 950 का स्टॉप लॉस, उसके ऊपर हजार हजार पचास तक ये जाने का दमखम रख रहा है, होल्ड कीजिए अजय साहब। और अजय साहब ही दूसरा सवाल भी है इनका, एंजल वन बीस शेयर है छब्बीस सौ पंद्रह।
जी, बने रहने की सलाह रहेगी। चार्ट स्ट्रक्चर अच्छा बना हुआ है, स्टॉक अभी 200 डेमा के नीचे है, लेकिन एक risk reward point of view से फेवरेबल है। मुझे लग रहा है यहाँ से एक पुल बैक देखने मिल सकता है एंजल वन में, और इसमें वापस जो अट्ठाईस सौ उनतीस सौ तक के लेवल्स है वो देखने मिल सकते हैं। तो होल्ड करें, जो स्टॉप लॉस इन्हें मेंटेन करना है वो चौबीस सौ पचास की एक एसएल मेंटेन करें।
चलिए एंजल वन रखिए 2450 के स्टॉप लॉस के साथ। आपका भाव है 2615, लेकिन आगे 2800 तक ये जा सकता है, तो प्लीज बने रहे इसमें। आ, ये हो गया जैसा आपके सवाल। सचिन दीवान साहब पूछ रहे हैं, I have got 200 shares of Tata Steel एक सौ इक्यावन पर, आ, एक साल का व्यू मांग रहे हैं।
जी, होल्ड करने की सलाह है। बहुत अच्छा वैसे तो चार्ट स्ट्रक्चर बना हुआ है टाटा स्टील का वीकली एंड मंथली में, और एक साल का अगर इनका व्यू है तो यहाँ से हमें लगता है ये 20 से 25% का अपस्विंग यहाँ इन्हें देखने मिल सकता है। तो अनदर एस वन एट्टी तक का जोन यहाँ से टाटा स्टील में एक साल के अंदर अंदर देखने मिल सकता है। तो होल्ड करें। जो स्टॉप लॉस इन्हें मेंटेन करना है वो 145, थोड़ा सा डीप एसएल दे रहा हूँ, 145 से 140 का जो जोन है वहाँ पे एक एसएल मेंटेन करें और एक साल के लिए 180 के तक के टारगेट्स देखा एक्सपेक्ट कर सकते हैं इसमें।
चलिए तो 140 के स्टॉप लॉस के साथ 180 के टारगेट्स के लिए होल्ड करें टाटा स्टील को। सरोज कुमार तिवारी नमस्कार सर, आ, ये पूछ रहे हैं West Coast Paper Mills 100 shares 609 रुपए के भाव पे है।
जी, होल्ड करने की सलाह है। जिस हिसाब से चार्ट अभी बन रहा है वेस्ट कोस्ट का, हमें लग रहा है यहाँ से वापस एक मूव देखने मिल सकता है। जो स्टॉप लॉस इन्हें मेंटेन करना है वो 590 का एक एसएल मेंटेन करें, हमें लगता है इसमें 640 तक का मूव देखने मिल सकता है।
ठीक है, तो 590 के स्टॉप लॉस के साथ 680 तक के मूव्स तो बढ़िया है। आपका 609 पे है ऑलरेडी, 10 रुपए का फायदा, 9 रुपए का फायदा और बढ़ता हुआ नजर आएगा यहाँ पर, तो होल्ड करके रखिए 590 के स्टॉप लॉस के साथ। इसी के साथ वक्त समाप्त हो गया। सवाल बहुत सारे हैं लेकिन वक्त की कमी, आप माफी चाहेंगे सभी दर्शकों से, लेकिन आशीष जी आप बहुत बहुत धन्यवाद, आपने वक्त निकाला, दर्शकों के सवालों के जवाब दिए, स्ट्रेटेजी बनवाई। कोई डिस्क्लेमर्स जो आप देना चाहेंगे?
जी, जी, इनमें से जिसमें
शायद आशीष जी की लाइन में थोड़ा सा आज इशू है, लेकिन हाँ आप शायद यही कहना चाह रहे हैं कि जहां आपने जो सलाह दी है शायद उसमें कुछ निवेश हो सकता है, लेकिन आपका डिस्क्लेमर हमने आ, आपके क्लाइंट्स का निवेश हो सकता है, आपका डिस्क्लेमर हमने ऑन एयर प्ले कर दिया है। सो दैट इज इट. और सभी दर्शकों के लिए भी बहुत सारी शुभकामनाएं कल के बाजार के लिए। आज जो स्ट्रेटेजी आपको यहाँ पे सजेस्ट की उसको ध्यान में रखिएगा, इंडिविजुअल स्टॉक्स भी बताया उसको ध्यान में रखिएगा, और आपके सवालों के जवाब तो हमने दिए ही। तो कल फिर मुलाकात करेंगे, देखेंगे बाजार की चाल कल कैसी रहती है और फिर बचे हुए हफ्ते के लिए भी तैयारी करेंगे। लेकिन आज आपसे लेंगे इजाजत, कल फिर मुलाकात, तब तक के लिए नमस्कार।